एक समय की बात है, एक गाँव में एक मूर्टिकार रहता था, मूर्टिकला के प्रती अत्यधिक प्रेम के कारण उसने अपना संपूर्ण जीवन मूर्टिकला को समर्पित कर दिया था. परिनामतब वह इतना पारंगत हो गया था कि उसकी बनाई हर मूर्ती जीवन्त प्रतीत होती थी उसकी बनाई मूर्तियों को देखने वाला उसकी कला की भूरी-भूरी प्रशनसा करता था उसकी कला के चर्चे उसके गाव में ही नहीं, बलकि दूर-दूर के नगर और गाव में होने लगे थे ऐसी स्थिती में जैसा सामान्यता होता है, वैसा ही मूर्तिकार के साथ भी हुआ उसके भीतर अनकार की भावना जागरित हो गई वो स्वयम को सर्वश्रेष्ट मूर्तिकार मानने लगा, उम्र बढ़ने के साथ जब उसका अन्त समय निकटाने लगा, तो वो मृत्यू से बचने की युक्ति सोचने लगा वो किसी भी तरह स्वयम को यमदूत की द्रिश्टी से बचाना चाहता था, ताकि वो उसके प्रान न हर सके अन्तता उससे एक युक्ति सूझ ही गई, उसने अपनी बेमिसाल मूर्तिकला का प्रदर्शन करते हुए दस मूर्तियों का निर्मान किया वे सभी मूर्तियां दिखने में हुबहु उसके समान थी, निर्मित होने के पश्चात सभी मूर्तियां इतनी जीवन्त प्रतीत होने लगी कि मूर्तियों और मूर्तिकार में कोई अंतर ही ना रहा मूर्तिकार उन मूर्तियों के मध्य जाकर बैठ गया युक्तिनुसार यमदूत का उसे इन मूर्तियों के मध्य पहचान पाना असंभव था उसकी युक्तिकार गभी सिधा हुई जब यमदूत उसके प्रान हरने आया तो ग्यारह एक सरी की मूर्तियों को देख चकित रह गया वो उन मूर्तियों में अंतर कर पाने में असमर्थ था किन्तु उसे ग्यात था कि इन्हीं मूर्तियों के मध्य मूर्तिकार छुपा बैठा है मूर्तिकार के प्रान हरने के लिए उसकी पहचान आवश्यक थी उसके प्रान नहर पाने का अर्थ था प्रकृती के नियम के विरूद्ध जाना प्रकृती के नियम के अनुसार मूर्तिकार का अंत समय आचुका था मूर्तिकार की पहचान करने यमदूधर मूर्ती को तोड़ कर देख सकता था किन्तु वह कला का अपमान नहीं करना चाहता था इसलिए इस समस्या का उसने एक अलगी तोड़ निकाला उसे मूर्तिकार के अहनकार का बोध था अता उसके अहनकार पर चोट करते हुए वह बोला वास्तव में सब मूर्तियां कलात्मकत्ता और सौंदर्य का अध्भुत संगम है किन्तु मूर्तिकार एक तुरुटी कर बैठा यदि वो मेरे सम्मोख होता तो मैं उसे उस तुरुटी से अवगत करा पाता अपनी मूर्ति मे की बात सुन अहनकारी मूर्तिकार का अहनकार जाग गया उससे रहा नहीं गया और जट से अपने स्थान से उठ बैठा और यमदूत से बोला त्रुटी, असंभव, मेरी बनाई मूर्तियां सरवदा त्रुटिहीन होती हैं। यमदूत की युक्ती काम कर चुकी थी। उसने मूर्तिकार को पकड़ लिया और बोला, बेजान मूर्तियां बोला नहीं करती और तुम बोल पड़े। यही तुम्हारी त्रुटी है कि अपन अहनकार पर तुम्हारा कोई बस नहीं। यमदूत मूर्तिकार के प्रान हर यमलोक वापस चला गया।